क्या आपके पास भी एक Motorola का फोन है? तो ऐसे में जब भी आप अपने मोटो फोन के camera को ओपन करने जा रहे हैं, क्या आपको भी कुछ ऐसा एरर देखने को मिल रहा है? Rear camera unavailable, the rear camera hardware is not working, switch to selfie camera, if restarting your phone does not fix a problem you can contact Motorola customer care support, ऐसे एरर कोड दिया जा रहा है, गॉट इट की प्रॉब्लम आ रही है। तो ऐसे में आप अपने Motorola यानी कि मोटो फाइव जी फोन को जो आप अपने camera को ओपन नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा ये एरर जो है मैक्सिमम जो है Motorola के फोन में देखा गया है। तो अगर आपके पास भी एक Motorola का फोन है तो ऐसे में अगर आपको भी अपने मोबाइल फोन के camera को ओपन करने के टाइम ये एरर आ रहा है, तो आज की इस वीडियो में आपको टोटल तीन ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन तीन सेटिंग्स को एनेबल करने के बाद मैं गारंटी के साथ कहता हूं one hundred one percent live proof के साथ आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करके दिखाने वाला हूं। तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए टोटल तीन सेटिंग आपको करनी होगी। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आएंगे तो दोस्तों सबसे पहली सेटिंग करनी होगी, आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रिस्टार्ट कर देना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूंगा रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होने वाला नहीं है। तो रिस्टार्ट करने से सिर्फ आपकी रीसेट सेटिंग होती है। तो बहुत सारे यहाँ पर बोलते हैं कि यहाँ पर एंड्रॉइड यूजर्स ये बोलते हैं कि रिस्टार्ट करने से हमारे मोबाइल फोन का डेटा डिलीट हो जाएगा। तो मैं आपको बता दूंगा रिस्टार्ट करने से सिर्फ आपकी सेटिंग रीसेट होती है, बाकी आपके मोबाइल फोन में डेटा तब डिलीट होता है जब आप अपने मोबाइल फोन में फॉर्मेट लगाते हैं। तो आप अपने मोबाइल फोन को रिस्टार्ट करें तो रिस्टार्ट करने से आपके मोबाइल फोन में कोई भी डेटा डिलीट होने वाला नहीं है। तो पहली सेटिंग करनी होगी, आपको अपने मोबाइल फोन को एक बार रिस्टार्ट कर देना होगा। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन को एक बार रिस्टार्ट कर देंगे, अब आपको अपने मोबाइल फोन में दूसरी सेटिंग क्या करनी होगी। तो दोस्तों क्या होता है कि कभी कभी हम अपने प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी camera पे इंस्टॉल करते हैं, जैसे कि ब्यूटी प्लस आ गया, एच डी camera आ गया, क्योंकि प्ले स्टोर पर हम camera तभी इंस्टॉल करते हैं क्योंकि प्ले स्टोर के camera में हमें थोड़े बहुत अच्छे फिल्टर दिए रहते हैं। तो उन चक्करों में हम प्ले स्टोर से थर्ड पार्टी camera भी इंस्टॉल करते हैं, तो जिनके थ्रू कभी कभी हमारे मोबाइल फोन में वायरस आ जाता है, तो जिसके चलते आपको Motorola के camera में ये सब प्रॉब्लम देखने को मिल सकता है। तो आपको दूसरी सेटिंग करनी होगी, आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही camera रखना होगा, ओरिजिनल camera जो आपका Motorola फोन का उधर से camera को वही camera रखना होगा, बाकी जो भी आपने डुप्लीकेट camera इंस्टॉल किए होंगे तो उनको डिलीट कर देना, अनइंस्टॉल कर देना। अब जो आपको लास्ट एंड फाइनल सेटिंग है, सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग, तो आपको करना है, आपको अपने मोबाइल फोन की होम स्क्रीन पर आने के बाद सेटिंग्स को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप सेटिंग्स को ओपन करेंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, तीसरा ऑप्शन दिख रहा होगा ऐप्स एंड नोटिफिकेशन। हो सकता है इसकी जगह आपके मोबाइल फोन में मैनेजमेंट ऐप, ऐप इन्फो या ऐप लिस्ट का आइकन दिख रहा होगा। तो कहने का मतलब है आपको अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकाल के लाना है। तो जैसे ही आप अपने मोबाइल फोन की सेटिंग्स में सारी की सारी एप्लीकेशंस को निकालेंगे तो आपके सामने भी कुछ एप्लीकेशन इस तरीके से खुल के आ जाएंगे। तो यहाँ पर अब आपको अपने मोबाइल फोन में camera एप्लीकेशन को निकाल के लाना है। जैसे कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया, आपको डुप्लीकेट camera को अनइंस्टॉल कर देना है, डिलीट कर देना है। आपको अपने मोबाइल फोन में एक ही camera रखना है, वो आपके मोबाइल फोन का ओरिजिनल camera रहेगा। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आ गया मेरा मोबाइल फोन का camera, तो आपको camera पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप camera पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा notification, permission, storage and cache. तो आपको स्टोरेज एंड केची के आइकन पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहे होंगे, क्लियर स्टोरेज का, क्लियर केची का। तो आपको हरगिज पहले क्लियर स्टोरेज नहीं करना है, आपको पहले क्लियर केची करना है। तो जैसे ही क्लियर केची करेंगे दो सेकंड के बाद अब आपको क्या क्लियर स्टोरेज के आइकन पर क्लिक करके भी आपको ओके कर देना है। तो जैसे ही आप क्लियर केची करने के बाद क्लियर स्टोरेज करेंगे, फिर आपको एक स्टेप बैक आना है।
तो जैसे ही एक स्टेप बैक आएंगे, अब आपको फोर स्टॉप के आइकन पर क्लिक करके आपको ओके कर देना है। तो फोर स्टॉप को ओके करने से ये बेनिफिट होगा, जो भी आपके camera में छोटे मोटे ग्लिच आ रहे होंगे तो ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगे। तो जैसे ही आप इतनी सेटिंग करेंगे, अब आपको बैक आना है। तो जैसे ही बैक आ जाएंगे, अब हम चेक करने वाले हैं कि हमारे मोबाइल फोन के camera की प्रॉब्लम सॉल्व हुई या नहीं। उसको चेक करने के लिए आपको अपने मोबाइल फोन के camera को ओपन करना है। तो जैसे ही camera को ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपको परमिशन को अलाउ कर देना है। तो जैसे ही आप परमिशन को अलाउ कर देंगे तो यहाँ पर आपको पहली परमिशन दे देनी है वाइल यूजिंग द ऐप. तो जैसे ही पहली परमिशन देंगे उसके बाद आएगा अल्ट्रा वाइड एंगल मोड। तो आपको इस डब्बे के सेंटर में क्लिक करना है। ये देखिए आपका camera आपके सामने ओपन होकर आ गया। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो camera की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.